हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत करता हूं एक बार फिर से LearnMedix में। आज का हमारा जो टॉपिक है, एक नया यूनिट हम लोग शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है cardiovascular system. इसमें बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर आता है, एंजाइना पेक्टोरिस आता है, आपका हाइपरटेंशन आता है, अरिथमिया आता है। तो सबसे पहला टॉपिक आज का हमारा क्या है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। तो शुरुआत करने से पहले एकदम बेसिक चीज़ आपको मालूम होनी चाहिए कि हमारा नॉर्मल हार्ट कैसे काम करता है। फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ ये कहता है कि जब कभी भी हार्ट में, यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं, ओके, ये इसलिए लिखा हुआ है ताकि आप अपने नोट्स अच्छे से बना लें। जब कभी भी हार्ट में कम ब्लड जाता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट कम करता है, और जब कभी भी हार्ट में ज़्यादा ब्लड जाता है तो वो ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट करता है। इसी को हम दूसरे तरीके से ये बोल सकते हैं कि जितना ज़्यादा आपका वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकल जो है वो स्ट्रेच करेगा, उतनी ज़्यादा ही वो कॉन्ट्रैक्ट भी करेगा, but within a physiological limit. ऐसा ना हो कि वो स्ट्रेचिंग जो हो रही है वो ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए। अब ऐसा हुआ है कि हार्ट फेल हो रहा है, हार्ट अच्छे से काम नहीं कर रहा है, तो वेंट्रिकल जो है आपके वो अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, कॉन्ट्रैक्टिलिटी कम होगी। जैसे ही कॉन्ट्रैक्टिलिटी कम हो रही है, ब्लड पंपिंग कम होगी, और ब्रेन में यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ब्रेन में एक एरिया होता है जिसको बोलते हैं कैरोटॉइड साइनस। ये area carotid sinus, carotid sinus में साइड साइड में, या आप ये मान लीजिए इस जगह पे सोडियम चैनल्स प्रेजेंट होते हैं, या आप ऐसा कह सकते हैं सोडियम रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं, जो ये सेंस करते हैं कि हमारे ब्लड में सोडियम कितना आ रहा है। तो जब ब्लड फ्लो कम हो जाएगा या ब्लड प्रेशर कम होगा, तो इस जगह पे ब्रेन वाले एरिया में, इस जगह में ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जब ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा तो ब्लड में आने वाला सोडियम कम हो जाता है। सोडियम जब कम होगा तो ब्रेन को मालूम पड़ेगा कि हमारी बॉडी का ब्लड प्रेशर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो ब्रेन फीडबैक मैकेनिज्म चालू करेगा और वो सिंपैथेटिक आउटफ्लो को बढ़ा देगा। अब जैसे ही सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हुआ तो इनिशियली शुरुआती दौर में ये बहुत अच्छा काम करता है, पर धीरे-धीरे आप देखेंगे कि यही nervous system, sympathetic nervous system बहुत बेकार हो जाएगा या बहुत बुरा हो जाएगा और फेलिंग हार्ट को और ज़्यादा फेल करेगा या और ज़्यादा उस पर बर्डन डाल देगा। तो इनिशियली सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में जब ऐसे नोड स्टिमुलेट होता है तो ये हार्ट रेट को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से कार्डियक आउटपुट बढ़ जाती है और कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ जाती है। अब वापस आते हैं कंजेस्टिव हार्ट फेलियर की। कंजेस्टिव हार्ट फेलियर एक्चुअली में होता क्या है? कंजेस्टिव हार्ट फेलियर का मतलब होता है हार्ट फेल कि हमारा जो हार्ट है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है, वो ब्लड को पूरी बॉडी में अच्छे से डिलीवर नहीं कर पा रहा है। ये मेनली दो तरीके से हो सकता है। पहला तरीका ऐसा है कि लो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर जब एक्चुअली में आपका हार्ट वीक हो गया, आपका हार्ट एक्चुअली में काम नहीं कर रहा है। और दूसरा एक होता है आपका high congestive heart failure. High congestive heart failure का मतलब है कि ये आपका हार्ट है और ये आपका टिश्यूज एंड ऑर्गन्स है। ऐसी कोई कंडीशन हो गई है जैसे कि एनीमिया हो गया है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो गई है, जिस वजह से ये टिश्यू में, इन टिश्यूज में ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो जब ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट इतना ज़्यादा बढ़ चुका है तो हार्ट जो है वो बहुत तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेगा और मेटाबॉलिक डिमांड को पूरी करने की कोशिश करेगा। बट कभी-कभी ये फेल हो जाता है और अच्छे से काम करने पा करने के बाद भी ये मेटाबॉलिक डिमांड को पूरी नहीं कर पाता है और यही आपका क्या कहलाएगा, हाई कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि इस कंडीशन में आपके हार्ट में कोई दिक्कत है, आप बोलेंगे ऑफ कोर्स हमारे हार्ट में कोई दिक्कत नहीं है, हमारा हार्ट बहुत अच्छे से काम कर रहा है, वो जो टिश्यू है वो उसकी ऑक्सीजन डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि हार्ट उसको अब पूरी तरीके से ऑक्सीजन सप्लाई नहीं कर पा रहा है। तो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में हम लोग हाई कंजेस्टिव हार्ट फेलियर नहीं पढ़ते हैं, हाई CHF नहीं पढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं लो CHF। Okay, अब सपोज करो ये हार्ट है, हार्ट में ये जो एरिया है लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल में आप सबने बेसिक फिजियोलॉजी पढ़ी होगी हार्ट के बारे में, पढ़ी है, वेरी गुड। अगर पढ़ी नहीं है तो जाओ पहले डबल सर्कुलेशन पढ़ के आओ। ये जो लेफ्ट वेंट्रिकल है इसमें ब्लड कहाँ से आ रहा है? पल्मोनरी वेन से आ रहा है। पल्मोनरी वेन कहाँ से आ रही है? ऑफ कोर्स आप बोलेंगे लंग्स से आ रही है। ओके, और पल्मोनरी वेन इकलौती ऐसी वेन होते हैं जिसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। सपोज करते हैं कि ये लेफ्ट वेंट्रिकल आपका फेल हो रहा है, पल्मोनरी वेन से ब्लड आता है, तो ये अगर कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कम कर रहा है तो जाहिर सी बात है इसकी कार्डियक आउटपुट क्या होगी, कम होगी, कम हो जाएगी। जितना ज़्यादा ब्लड बाहर जाना होगा वो कम जाएगा। धीरे धीरे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्लड का डिपोजिशन होने लग जाएगा। और ब्लड आ कहाँ से रहा है, पल्मोनरी वेन से आ रहा है, वेन में डिपोजिशन होने लग जाएगा। धीरे धीरे डिपोजिशन बढ़ते बढ़ते आपका कहाँ पे, लंग्स में फ्लूइड का डिपोजिशन होने लग जाएगा। जब लंग्स में आपका फ्लूइड का डिपोजिशन होने लग जाएगा, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, डिप्निया कहते हैं, जिसकी वजह से सांस लेने की दिक्कत हो सकती है। अब सपोज करिए कि अब आपका राइट वेंट्रिकल डैमेज हो गया या राइट वेंट्रिकल अच्छे से काम नहीं कर रहा है, फेल कर रहा है। सवाल यह है कि राइट वेंट्रिकल में ब्लड कहाँ से आ रहा है? आप बोलेंगे ऑफ कोर्स एक सुपीरियर वेना कावा से आ रहा है और एक इंफीरियर वेना कावा से आ रहा है। सुपीरियर वेना कावा से जो आ रहा है और इंफीरियर से आ रहा है। अब आप खुद को ऐसा खड़े महसूस करिए कि आप खड़े हैं इस समय या आप बैठे हुए हैं, जैसे भी आप इस मौजूद में हैं, आप भले लेटे ना हो इस समय।
आप बैठे हुए हैं तो आप ये देखेंगे कि ऊपर से जो ब्लड आ रहा है वो ग्रेविटी के थ्रू नीचे ही जा रहा होगा, बट नीचे से जो ब्लड आ रहा है वो पंप होके पल्मोनरी आर्टरी में जा रहा है, यहाँ पे पंप होके पल्मोनरी आर्टरी में जा रहा है ये चीज़। अब ये लेफ्ट जो राइट वेंट्रिकल है ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है। जब ये अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो ये आपका जो फ्लूइड का डिपोजिशन, डिपोजिशन होगा वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे होगा? जाहिर सी बात है नीचे, नीचे वाले एरिया में ज़्यादा डिपोजिशन होगा एज कंपेयर टू ऊपर वाला एरिया। तो इंफीरियर वेना कावा कहाँ से आ रही है? इंफीरियर वेना कावा आपका आती है लिवर से या नीचे वाले साइड से, जितने भी आपको एब्डोमिनल साइड से। ओके, लिवर में स्वेलिंग हो जाएगी, लिवर में फ्लूइड का डिपोजिशन होने लग जाएगा, जिसको हम लोग हिपैटोमेगली कहते हैं। आपसे सवाल सीधा पूछता है कि left ventricle failing is characterised by which of the following, उसमें एक ऑप्शन आ जाता है डेपनिया करके शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, और आपसे पूछता है कि अगर राइट वेंट्रिकल का फेल हो रहा है तो उसके लिए क्या है, तो आप बोलेंगे हिपैटोमेगली। अब ये जो फ्लूइड डिपोजिशन हो रही है ये धीरे धीरे पूरी बॉडी में होने लग जाएगी, क्योंकि पूरी बॉडी आपस में एक दूसरे से क्या है, इंटरकनेक्टेड है। इसी को हम लोग बोलते हैं एडिमा। और यही आपका कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में जो कंजेशन होता है, जो कंजेस्टिव, उसका मतलब यही होता है फ्लूइड की डिपोजिशन हो जाना। यहां तक समझ में आया। अब इसके बाद आपको दो प्रॉब्लम समझ में आ रही है यहाँ पे। पहला प्रॉब्लम ये समझ में आ रही है कि हार्ट जैसे ही फेल हो रहा है पूरी बॉडी में फ्लूइड डिपोजिशन बढ़ रही है। ओके, हमने देखा लिवर में हिपैटोमेगली हो रही है और हमारा लंग्स में डिप्निया हो रहा है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो रही है। अब प्रॉब्लम हमारे पास दो है। एक प्रॉब्लम ये है कि बॉडी में एडिमा हो रहा है, दूसरा प्रॉब्लम ये है कि हार्ट हमारा फेल हो रहा है, मतलब हार्ट की कॉन्ट्रैक्टिलिटी कम हो रही है। हमारे पास सोल्यूशन क्या है? हम कोई ऐसी दवाइयाँ दें जो इस एडिमा को कम करते हैं। एडिमा को कम करने वाली दवाइयाँ कौन सी हैं? बॉडी से फ्लूइड बाहर निकालने वाली दवाइयाँ कौन सी है? आप बोलेंगे डायूरेटिक्स है। अब सवाल ये है कि डायूरेटिक्स तो मेनली दो तीन तरीके की होती हैं, उसमें से शॉर्ट एक्टिंग वाली डायूरेटिक काम करेगी या लॉन्ग एक्टिंग वाली डायूरेटिक काम करेगी? तो आपका जवाब क्या होगा? भैया कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो रहा है, पूरी बॉडी में फ्लूइड की डिपोजिशन है, तो जो छोटा काम कर रही है वो जाहिर सी बात है काम नहीं कर पाएगी। हमको ऐसी डायूरेटिक चाहिए जो बहुत लॉन्ग एक्टिंग हो, बहुत देर तक काम करे। लूप और थायाजाइड, आप लोगों ने दो डायूरेटिक्स पढ़े होंगे, तो लूप डायूरेटिक्स यूज करेंगे कि थायाजाइड? वेरी गुड, आप करेंगे लूप डायूरेटिक्स यूज, क्योंकि ये लूप क्या होती है, लॉन्ग एक्टिंग होती है और ये बॉडी से लूप ऑफ हेनले पे काम करती है, तो ये क्या आपका ज़्यादा फ्लूइड को बाहर निकालेगी। तो हमने एक चीज़ यहाँ पे पढ़ी कि हम कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में किस तरह की डायूरेटिक्स यूज़ करते हैं, क्या थायाजाइड यूज़ करते हैं कि लूप यूज़ करते हैं? आपका जवाब क्या होगा? लूप यूज़ करते हैं। अब दूसरी चीज़, दूसरी प्रॉब्लम को सॉल्व करो। वीकनेस जो हो रही है तो कॉन्ट्रैक्टिलिटी कम होने की वजह से हो रही है, तो हमने ऐसी दवाइयाँ बनाई जिन्होंने इस कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज किया। ऐसी दवाइयाँ जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करती हैं उन दवाइयों को क्या कहते हैं? आयनोट्रॉपिक ड्रग्स कहते हैं। ये भी एक एमसीक्यू बनता है। इसमें आपका आती है डोपामीन, एड्रेनलिन और डोब्यूटामिन। ओके, फिर एक और कैटेगरी के ड्रग्स हैं जिसको बोलते हैं आइनोडायलेटर्स। आइनोडायलेटर्स क्या करती हैं? ये कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करती हैं, साथ ही साथ ये वैसोडाइलेशन भी करती हैं। ओके, आप ऐसा समझिए, सीएमपी जो आप लोगों ने पढ़ा था रिसेप्टर में, CMP pathway, CMP pathway normally metabolize हो जाता है in presence of phosphodiesterase inhibitor या phosphodiesterase inhibitor, sorry phosphodiesterase three की प्रेजेंस में क्या हो जाता है, ये इनहिबिट हो जाता है। ओके, या फॉस्फोडाइस्ट्रेज थ्री के प्रेजेंस में ये कम हो जाता है, सीएमपी का लेवल कम हो जाता है। तो हमने दो दवाइयाँ बनाई, एम्ब्रियोनॉन और मिलरिनॉन। एम्ब्रियोनॉन इस फॉस्फोडाइस्ट्रेज थ्री को क्या करता है, इनहिबिट कर देता है। जब ये इसको इनहिबिट कर देगा तो सीएमपी का लेवल बढ़ेगा, वेरी गुड, क्योंकि ये मेटाबोलाइज नहीं हो पाएगी। जब सीएमपी का लेवल बढ़ेगा तो हार्ट रेट बढ़ेगा। तो एक तरह से हमने ये भी पढ़ा कि ऐसी दवाइयाँ भी मौजूद हैं जो हार्ट रेट भी बढ़ा रही हैं, कॉन्ट्रैक्टिलिटी भी बढ़ा रही हैं। हमने ऐसी दवाइयाँ भी पढ़ी जो सिर्फ कॉन्ट्रैक्टिलिटी बढ़ा रही हैं, और हमने ऐसी दवाइयाँ भी पढ़ी जो बॉडी से एडिमा को बाहर निकाल रही हैं। तो ये सब चीज़ें तब काम करती हैं जब अक्यूट कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो रहा होता है। जब यही हार्ट फेलियर बहुत ज़्यादा टाइम के लिए होने लग जाएगा या सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बहुत ज़्यादा टाइम के लिए लॉन्ग रन के लिए काम करने लगेगा, तब हम अगले वीडियो में ये देखेंगे कि एग्जैक्टली क्या होता है जब बहुत दिनों तक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम काम कर रहा है, बॉडी में हार्ट फेल हो रहा है, धीरे-धीरे वो हार्ट में और ज़्यादा प्रेशर देते रहेगा, देते रहेगा, और एक टाइम ऐसा आएगा कि हार्ट अब बहुत ज़्यादा थक चुका होगा और वो काम नहीं कर पाएगा। पर उसके लिए भी दवाइयाँ हैं, उसके लिए भी फार्माकोलॉजी है, साइंस बहुत अच्छी चीज़ है। Thank you, take care, bye bye. आप अपने नोट्स बनाते रहिए और मैं पूरी तरह से बता सकता हूँ आपको कि आने वाला कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे वो नॉर्सेट का हो, नीट पीजी का हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, इस कॉन्सेप्ट से बाहर सवाल नहीं आते हैं। Thank you, take care, bye bye, all the best.